एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अनहोनी होती नहीं, होती होवन हार। होनी बलवान है, जो नहीं होना है वो आपके लाख चाहने पर भी नहीं होगा और जो होना है वो होके रहेगा। चाइना के अंदर ताश के पत्तों की तरह ढहने वाली नौबत आ गई है। एक बहुत बड़े घोटाले का खुलासा हुआ है और डर इस बात का नहीं है कि ये एक घोटाला है, बल्कि ये लड़ी वाला बम है। जानेंगे क्या चल रहा है यहाँ पर और किस तरीके से ताश के पत्तों की तरह बिखरेगा चाइना। तो वहीं दूसरी तरफ चुनाव जीतते ही पुतिन और पीएम मोदी के बीच में बात हुई। क्या यूक्रेन युद्ध पर मिलने वाली है बड़ी खबर? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। यूक्रेन में दो सालों से जारी जंग के बीच पांचवी बार रूस के राष्ट्रपति का पद संभालने वाले व्लादिमीर पुतिन से पीएम मोदी ने टेलीफोन पर बातचीत की। दोनों नेताओं के बीच यूक्रेन युद्ध को लेकर बात हुई। क्रेमलिन के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने टेलीफोन पर बातचीत के दौरान यूक्रेन पर चर्चा की। आपको बता दें, प्रधानमंत्री उन वैश्विक नेताओं में से एक हैं जिन्होंने पश्चिमी देशों की नाराजगी को नजरअंदाज करते हुए फिर से राष्ट्रपति चुने जाने पर व्लादिमीर पुतिन को बधाई दी है। पश्चिमी देशों ने निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव नहीं करवाने के आरोप में व्लादिमीर पुतिन की निंदा की। वहीं यूक्रेन युद्ध अब तीसरे साल में पहुंच गया है और मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि यूक्रेन के विदेश मंत्री भी अगले हफ्ते भारत दौरे पर आ रहे हैं, जो युद्ध शुरू होने के बाद यूक्रेनी विदेश मंत्री का पहला भारत दौरा होगा। माना जा रहा है कि यूक्रेन युद्ध को लेकर भारत बड़ी भूमिका निभा सकता है। वहीं रूसी राष्ट्रपति से बात करने के बाद पीएम मोदी ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी और लिखा कि राष्ट्रपति पुतिन से बात की, उन्हें रूसी संघ के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने जाने पर बधाई दी। हम आने वाले सालों में भारत रूस विशेष और विशेषाधिकार प्राप्त रणनीतिक साझेदारी को गहरा और विस्तारित करने के लिए मिलकर काम करने पर सहमत हुए हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं उनके ट्वीट को। खैर, अब जल्दी ही ये भी माना जा रहा है कि यूक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्री कुलेबा भी आएंगे। अब देखने वाली बात होगी कि क्या इस बार का शांति समझौता सफल हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ पड़ोसी चाइना में क्या हो रहा है। पड़ोसी चाइना के अंदर एक भयानक स्थिति देखने को मिल रही है। अगर चाइना की बात करें ना, तो शुरुआती दौर में चाइना की स्थिति बहुत खराब थी। वो तो ये कहिए कि देंग जियाओपिंग आए और देंग जियाओपिंग के आने के बाद सब कुछ बदलता चला गया। इन्होंने जो रिफॉर्म्स किए, उस रिफॉर्म्स का असर ये देखने को मिला कि उस रिफॉर्म्स की वजह से चाइना के अंदर इकोनॉमिक तौर पर मजबूती आई। लेकिन अब मैं अगर ये कहूँ कि ये सारी मजबूती बर्बादी की तरफ जा रही है। एक समय था जब चाइना के अंदर जैसे ही पैसे आने शुरू हुए, वैसे ही चाइना ने रियल एस्टेट में पुरजोर पैसा लगाना शुरू कर दिया। बहुत तेजी से विकास किया जाने लगा और इतनी तेजी से विकास किया जाने लगा कि लगा चाइना बहुत जल्दी अपने आप को बदल लेगा, पर यहाँ पर चीज़ें उल्टी होती चली गई। स्क्रीन पर कुछ शहरों की तस्वीर देख रहे हैं आप। पूरे बसे बसाए शहर हैं, लेकिन इन शहरों में रहने वाले लोग नहीं हैं। अपार्टमेंट का अपार्टमेंट खाली है, यहाँ पर कोई रह नहीं रहा है। और इन्हें कहा जाने लगा घोस्ट सिटी ऑफ चाइना। इस घोस्ट सिटी ऑफ चाइना में काफ़ी पैसा लगाया गया, पर वो सारा पैसा बर्बाद होता चला गया। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप। इस मैप में आपको ये बूंदें दिख रही हैं। ये बूंदें दिखला रही हैं उन शहरों को जिन शहरों में स्टडी किया गया। और यहाँ पर ऊंची ऊंची बिल्डिंग देखी गई और ये जो बिल्डिंग थी, ये बिल्डिंग खाली थी। अब जरा सोचिए कि इसमें कितना पैसा लगा होगा और ये सारा पैसा बर्बाद जा रहा है। यहाँ पर जिस हिसाब किताब से बनाया गया, उस हिसाब किताब से ये वितरित हो ही नहीं सका। और तब एक बड़ी ही टॉप की कंपनी हुआ करती थी और उस टॉप की कंपनी का नाम था एवरग्रांड। आपने भी सुना होगा इस नाम को। चाइना का ये सबसे बड़ा नाम हुआ करता था। ये कहानी तो सबको पता है कि एवरग्रांड यहाँ पर दिवालिया हो गया, पर आपको बता दें एवरग्रांड सिर्फ दिवालिया नहीं हुआ, बल्कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा घोटाला भी हुआ था। और ये घोटाला छोटा मोटा घोटाला नहीं था। ये जो घोटाला था करीब 78 बिलियन डॉलर का ये घोटाला है। ये घोटाला अब सामने आ गया है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कई सारे इस वक्त आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं इस घोटाले को लेकर ही। और ये जो घोटाला है, ये घोटाला किसके द्वारा किया गया है, तो मुखिया इसमें है चाइनीज बिलियनियर जू जियान। जू जियान जिन्होंने गुआंगजू में उन्नीस में एवरग्रांड कंपनी को बनाया। रियल इस्टेट की एक बहुत बड़ी कंपनी और इस कंपनी के नाम से कई बिल्डिंग बनाए गए, रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट बनाए गए। आपको बता दें, इसके नाम से चाइना के 280 शहरों में 1300 प्रोजेक्ट हैं। छोटी मोटी बात नहीं है। और सिर्फ इतना ही नहीं, जब इन्होंने पैसा कमाना शुरू कर दिया तो इन्होंने अपना business electric vehicle, sports, bottle water, groceries, कई सारी चीज़ों में लगा दी, पार्क, फूड, बहुत सारे बिजनेस में इन्होंने पैसे लगाने शुरू कर दिए। करीब करीब इनके दो लाख एम्प्लॉय थे और हर साल तीन दशमलव आठ मिलियन जॉब निकाला जाता था इनके द्वारा और इतने लोग यहाँ काम करते थे। पर चाइनीज रेगुलेटर ने इनके ऊपर आरोप लगाया है कि एवरग्रांड और इनके फाउंडर ने मिलकर 78 बिलियन डॉलर का घोटाला किया है। अब ये 78 बिलियन डॉलर का घोटाला कैसे हुआ है, तो इनका कहना है कि दरअसल 2019 में ही इन्होंने अपनी रेवेन्यू को 50 प्रतिशत ज़्यादा दिखलाया। अब 50 प्रतिशत ज़्यादा दिखलाने का मतलब है कि अगर इनके पास 50 लाख था तो इन्होंने दिखलाया कि हमारे पास एक करोड़ है। फिर उन्होंने उनासी प्रतिशत ज़्यादा दिखाया और फिर उन्होंने सतासी प्रतिशत दो हज़ार बीस में ज़्यादा दिखलाया, तिरसठ प्रतिशत ज़्यादा दिखलाया। ये जो बार बार ये अपने रेवेन्यू को अपनी असली रेवेन्यू से डबल बताते रहे और डबल बताने की वजह से क्या होता है कि लोन मिलना आसान हो जाता है। इन्होंने दबा कर लोन लिए बैंकिंग सिस्टम से। फिर इन्होंने क्या किया, बीस दशमलव आठ बिलियन युआन के बॉन्ड जारी कर दिए और पब्लिक से भी पैसा उठाना शुरू कर दिया। जिन्होंने बॉन्ड खरीदा वो भी बुरी तरीके से फंस गए। तो एक घोटाले की वजह से इनका पूरा बैंकिंग सिस्टम, उन लोगों ने जिन्होंने पैसे लगाए थे वो सब कुछ यहाँ पर फंस गया। शायद एवरग्रांड अपने आप को बहुत हद तक छिपाने की कोशिश करती रही और छिपा भी लेती अगर यहाँ पर उनका प्रोजेक्ट बिक जाता। पर उनके लिए कहते हैं ना, जब बुरी किस्मत होती है तो समय साथ नहीं देता है, ऐसा ही कुछ हुआ और इनका प्रोजेक्ट नहीं बिका, जिसके बाद दुनिया के सामने आ गया। अब एवरग्रांड को लिक्विड किया जा रहा है और लिक्विड करने के बाद इसके पैसे को चाइना के उन इन्वेस्टर्स को लौटाया जा रहा है जिन्होंने एवरग्रांड में पैसे लगाए थे। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।